नमस्कार दोस्तों, मैं प्रकाश आप सभी लोगों का एक नई वीडियो के अंदर स्वागत करता हूँ दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं Management Training Program के उपर बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये डिमांड आ रहे थी कि सर MT Program के बारे में बताएं Kitchen Management Training Program क्या होता है Management Training Program क्या होता है तो इस वीडियो के अंदर हम लोग complete जानेंगे क्या होता है Management Training Program और साथ ही में हम लोग जानेंगे कि किन स्टेफ्स के थूँ ये प्रॉसेस किया जाता है और selection किस process के through होता है I mean कितने rounds होते हैं ये सारे चीज़ें हम discuss करने वाले हैं तो अगर आप इस channel पर नए हैं तो channel को subscribe ज़रूर कर लें क्यूंकि इसी तरह की helpful videos आगे भी मैं post करने वाला हूं तो अभी जाके subscribe करें तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं देखिए दोस्तों सबसे पहले तो आप लोग यह समझे कि किसी भी होटल के अंदर चार मेजर डिपार्टमेंट्स होते हैं ये चारों डिपार्टमेंट्स होते हैं front office, housekeeping, food and beverage service और लास्टली दोस्तों आप लोगों का मन पसंद food production याने की kitchen management training program so guys दोनों के selection process में difference होता है kitchen management training का process different होता है और जो दूसरे management training programs होते हैं उनका process अलग होता है आप लोगों को बता दो दोस्तों कि management training programs को निकालना कोई बहुत मामली बात नहीं है बहुत मैनत लगती है और आपके अंदर काबिलियत भी होनी चाहिए उसे clear करने की तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं वो सारे steps जो की एक management training को select करने में किये जाते हैं सबसे पहले तो हम लोग बात करेंगे दोस्तों जो management training program है उसकी किचन management training का हम बात में बात करेंगे सबसे पहला step होता है guys की आपका management aptitude exam लिया जाता है इसके अंदर दोस्तों reasoning, quantitative aptitude और दोस्तों technical knowledge का test किया जाता है students का so guys अगर आप लोग ये exam clear कर लेते हैं तो आप लोगों का इसके बाद group discussion होता है group generally दोस्तों 8 से 10 लोगों का बनाया जाता है और साथी में दोस्तों अगर candidates जादा select होते हैं GD में तो कई बार ऐसा भी किया जाता है कि दो दो बार GD हो जाता है यानि कि group discussion दो दो बार होगा अगर दोस्तों आप लोग second round यानि कि GD को भी निकाल लेते हैं तो उसके बाद होता है X time पर या फिर इसे हम on the spot speech भी कहते हैं इसमें दोस्तों होता ये है कि आपको कोई भी topic on the spot दिया जाएगा stage के उपर और आपको दो मिनिट उसके उपर कुछ न कुछ बोलना पड़ता है guys believe me लगता है कि दो मिनिट तो कोई भी बोल सकता है लेकिन जब आप stage पर पहुंशते हैं तो उस time पर mind बिल्किल blank हो जाता है आपको कुछ समझ नहीं आता कि क्या बोलें क्या ना बोलें और आप लोग चुप-चप खड़े हो जाते हैं ऐसा मैंने अपने friends के साथ होते हुए देखा है दोस्तों इसलिए मैं आप लोगों को ये बता सकता हूं अगर दोस्तों आप ये भी round clear कर जाते हैं तो इसके बाद guys आप लोगों का होगा personal interview उन recruiters के साथ जो की आपके college में visit करते हैं तो उनके साथ आपका P.I. almost 15-20 मिनट का चलेगा guys दोस्तों अगर आप लोगों को select कर लिया जाता है तो इसके बाद दोस्तों आपका personal interview वहाँ के city के जो general managers होते हैं hotels के अंदर जो operate करते हैं उनके साथ आपका personal interview लिया जाता है guys अगर आप लोग ये step भी पूरा कर लेते हैं ये process में भी select हो जाते हैं तो उसके बाद आप लोगों का होगा psycho test अगर दोस्तों आप लोग psycho test को भी clear कर लेते हैं तो उसके बाद दोस्तों आप लोगों का personal interview होगा regional managers के साथ यानि की area managers जो होते हैं उनके साथ भी आपका personal interview लिया जाता है अगर guys आप लोग वहाँ से भी recommend हो जाते हैं यानि की clear कर देते हैं वो भी personal interview का round तो आप लोगों का दोस्तों अगला interview होता है जो hotel की chains के जो MD CEOs होते हैं उनके साथ आपका final interview होता है और अगर आपने ये interview crack कर लिया दोस्तों तो आपको management trainee के तौर पे select कर लिया जाता है तो दोस्तों जितना आसान आप लोग समझते हैं hotel management को उतना आसान ये है नहीं घबराईये नहीं दोस्तों मैं आप लोगों की पूरी help करूँगा लेकिन उसके लिए आपको मेरा channel subscribe करना होगा क्यूंकि जो भी मैं videos upload करूँगा वो आप तक तभी पहुँचेगा जब आप channel को subscribe करेंगे दोस्तों अलग-अलग hotels का अपना-अपना अलग-अलग management trainee programs होते हैं जैसे कि Oberois का OCLD के नाम से काफी popular है हो सकता है कि आप में से कई students को पता भी होगा इसी तरह से ITC का भी अपने management trainee program है और भी दूसरे-दूसरे hotels का अपना individual अलग-अलग management trainee program होता है दोस्तों आप लोगों को मैं एक चीज बताना भूल गया कि management trainee select होने के बाद guys आप लोगों की training होती है 18 months से लेके 24 months तक यानि की डेड़ से 2 साल तक आपकी training चलती है training complete होने के बाद आपका एक exam लिया जाएगा दोस्तों और अगर आप ये exam को qualify कर लेते हैं तो आप hotel के अंदर दोस्तों directly assistant manager की post पे post किये जाते हैं आपको as a assistant manager की post मिल जाती है और finally दोस्तों जान लेते हैं कि salary हमें कितनी मिलेगी तो जैसे कि दोस्तों मेरी campus के time ITC अपनी management trainee program लेके आई थी और previous year guys ITC ने 56,000 पर मंत की salary हमें offer की थी So guys एक management trainee को बहुत सारी इज़त मिलती है पैसे तो मिलते ही मिलते हैं और साथी में दोस्तों उसकी position भी बहुत अच्छी होती है होटल के अंदर इसी तरह की helpful videos के लिए चैनल को subscribe करना ना भूले आप लोगों से मिलता हूँ मैं next video के अंदर आप लोगों से मिलता हूँ मिलता हूँ मिलता है